Corpse knight Gunther part two के मजे उठाओ। इससे पहले हमने देखा था Gunther बंजल को मार के एरिन और राइनो के हेडक्वार्टर जा रहा है और वहां पहुंचकर वो लोग देखते हैं कि वहां पर आग लगी है। और अब आगे, अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं एक हाई रैंक वैम्पायर को जो कि बुरी तरीके से चिल्लाने लगता है, मर गए मर गए मर गए, आखिरकार दुश्मन यहाँ पर आ गया है, अब वो आकर मुझे मार देगा, मॉम मैं मरना नहीं चाहता। बेटा शांत हो जाओ, यहाँ पर कोई दुश्मन नहीं है। वैसे ये एक सैड न्यूज़ है, बंजल प्रीशियस और एक खूबसूरत वैम्पायर मारा जा चुका है। वैसे आपको क्या लगता है इसके पीछे इंसानों का हाथ है? बंजल काफी ताकतवर वैम्पायर था, उसको मारना इंसानों की बस की नहीं। तुम सही कह रहे हो यन, ढूंढो आखिर वो कौन शख्स है जिसने बंजल को मारा। Yes my lord. उसके बाद वो वैम्पायर वहां से चला जाता है और जूलियस को भी यकीन नहीं हो रहा कि बंजल मारा जा चुका है। अब हमें रायन और एरिन के हेडक्वार्टर के बारे में बताया जाता है। इस जगह का नाम है बाहल और इसको हॉली लैंड भी कहा जाता है। कुछ लोग मानते हैं इस जगह को गॉड ने इंसानों को दिया है और ये कहने का सबसे बड़ा रीजन है इस जगह की प्रीफेक्चर। बाहल एक ऐसी एज में लोकेटेड है जहां पर पहुंचने के लिए हम सबको सबसे पहले माउंटेन्स को पार करना होगा और इसी रीजन की वजह से बाहल सिटी इतनी ज्यादा डेवलप नहीं है, क्योंकि यहाँ के लोगों को बाहर के लोगों के साथ ट्रेडिंग करने में काफी ज्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। यहाँ के आसपास कई बड़ी चट्टानें हैं, इसकी वजह से कई नाविक को यहाँ पर पहुँचने में काफी ज्यादा दिक्कत होती थी। बाहल में एंट्रेंस करने का सिर्फ एक ही रास्ता है और वो है वहाँ का ब्रिज, जो कि 3900 फीट बड़ा है। कहा जाता है ये ब्रिज कई सारे दुश्मनों के हमले को काफी आसानी से हैंडल कर चुका है, जिससे बाहल के लोग काफी आसानी से सुरक्षित रह पाए हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, इन सभी फीचर्स के साथ इस शहर को गॉड के द्वारा दिया गया हॉली लैंड कहा जाता है। और अब Gunther और उसके साथी बाहल के ब्रिज तक पहुंच चुके हैं जहां पर आग लगी हुई है और इस आग को देखकर राइनो और एरिन को भी कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी राइनो को अपने सामने कुछ सोल्जर्स दिखते हैं जो कि इस आग को बुझाने में लगे हुए हैं और उनमें से एक राइनो का जानकार भी है जिसका नाम लियोनार्ड है। लियोनार्ड और राइनो आपस में मिलते हैं और उसके बाद लियोनार्ड एरिन से भी मिलता है, जिसको सही सलामत देखकर लियोनार्ड ब्लश करने लगता है। फिर उसकी नजर जाती है Gunther पे, जो कि उसी की तरफ देखकर उसको हेलो कहता है, लेकिन लियोनार्ड Gunther को देखकर अजीब सा मुंह बनाकर उसको इग्नोर कर देता है। राइनो Gunther को लियोनार्ड के बारे में बताता है कि इनका नाम है लियोनार्ड बाल्ब, ये बाहल के एक डिफेंस सोल्जर है। लियोनार्ड एरिन और राइनो को थोड़ी देर आराम करने के लिए कहता है। इतना लंबा सफर तय करने के बाद वो काफी ज्यादा थक गए होंगे और साथ ही में Gunther को भी। जब वे लोग वहाँ के डिफेंस बेस में जाते हैं तो Gunther लियोनार्ड से पूछता है, मैंने सुना था ये एक होली लैंड है, आखिरकार यहाँ पे इतनी आग कैसे लग गई? हमने सबसे पहले अपनी डिफेंस आर्मी को ब्रिज के बाहर कर रखा था। जब vampires का हमला शुरू होने लगा तो हमने उनको वापस अंदर बुला लिया। बंजल के मरने के बावजूद vampires का हमला चालू है। क्या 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 बात कर रहे हो तुम? तुमने बंजल को हरा दिया? हाँ, मैंने उसको अपने हाथों से मारा।
हे लियोनार्ड, क्या तुम्हें मुझसे कोई दिक्कत है? जब से तुम लोग हॉली लैंड से गए हो, यहाँ पर हाई रैंक Vampires का हमला शुरू हो गया। पर कुछ अजीब बात थी, वो Vampires कुछ अजीब से दिख रहे थे। इसके साथ उन्होंने हमारे कई सोल्जर्स को मार गिराया। वो सबसे पहले किसी तरीके का शो करते थे, जैसे कि सर्कस। क्या क्या कहा सर्कस? क्या तुम पागल हो गए हो? एक वैम्पायर भला सर्कस करते हुए इंसानों को क्यों मारेगा? ये सब छोड़ो, ये बताओ क्या वो लोग गेट तोड़कर अंदर तो नहीं आए? हाँ वो आए थे, ये आग उन्हीं की वजह से लगी थी, लेकिन जब सूरज उगा तो वो लोग यहाँ से भाग गए। Gunther, हमें तुम्हारी एक मदद चाहिए। जब हम ब्रिज का काम खत्म कर देंगे तो तुम वहाँ पर गार्डियन बन के खड़े रहना। ओ हाँ, वैसे मैं आपसे कहना चाहता हूँ, मैं नहीं करने वाला। और वैसे भी तुम इंसान मेरी ढाल बनकर मेरे सामने खड़े रहना और मैं तुम्हारे पीछे छुपकर खुद को बचाऊंगा, क्योंकि मेरी जान सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तुम इंसानों से भी ज़्यादा। ये सुनकर लियोनार्ड को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और वे Gunther से कहने लगता है, तुम वल्गर बस्टर्ड, तुम आखिर जानते भी हो तुम क्या कह रहे हो? हमने अपने साथियों के सौ से भी ज़्यादा सेक्रीफाइस करके एक ह्यूमन बैटरी तैयार करी ताकि तुमको पावर मिल सके। इसके अलावा तुम्हें यह भी पता होगा कि हमने तुम्हारी बॉडी पार्ट्स को तैयार करने में कितना समय लगाया है। मेरे कई साथियों ने खुद को सेक्रीफाइस करके इस होली लैंड को बचा के रखा और अब तुम जैसा बस्टर्ड ये कहता है कि तुम हमारा इस्तेमाल करोगे खुद की रक्षा करने के लिए। मुझे मुझे होना चाहिए था Corpse Knight, ना कि इस वल्गर बस्टर्ड को। मैं कभी भी इस जैसे हरामजादे को एक्सेप्ट नहीं करूंगा और ना ही इसकी रिस्पेक्ट करूंगा। तुम्हारी बातें सुन के मुझे लगता है तुम काफी ऑनेस्ट कमांडर हो अपने साथियों के साथ, इसलिए मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। भाड़ में जाओ बस्टर्ड कहीं के। तू साले कुत्ते के बच्चे, तू मुझसे नहीं बचेगा। ले हुक्का। अरे लग गई बाबा। जब ये ढाई किलो का मुक्का पड़ता है तो सामने वाला उठ नहीं बैठ जाता है। उसके बाद एरिन Gunther को डांटती है लियोनार्ड पर हाथ छोड़ने के लिए। Gunther एरिन को बताता है कि उसी ने सबसे पहले उस पर हमला किया, बस उसने तो खुद को सेल्फ डिफेंस किया है। ये सुनने के बाद एरिन भी Gunther को कुछ नहीं कहती। अब अगली सीन में शाम हो जाती है और हम लियोनार्ड को देखते हैं जिसके अच्छे से मरहम पट्टी लगी हुई थी। इस समय Gunther और वो जुड़वा भाई लग रहे हैं। तभी एरिन Gunther से कहती है कि तुम चाहे कितने भी ताकतवर क्यों ना हो, लेकिन तुम्हें जीतने के लिए साथ मिलकर काम करना पड़ेगा। इसके अलावा जो तुम्हारी ड्यूरेबिलिटी है वो भी ठीक नहीं है। जो बॉडी पार्ट तुम यूज करते हो वो कुछ दिन के बाद सड़ जाते हैं, इसलिए हमें तुम्हारे नए बॉडी पार्ट लगाने पड़ेंगे और बस यही चीज है जो तुम्हारे लिए डिसएडवांटेज है, तो तुम्हें साथ मिलकर काम करना पड़ेगा। एरिन की बात सुनकर Gunther समझ जाता है कि आखिर वो क्या कहना चाहती है और वो मान जाता है हॉली लैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए। फिर राइनो Gunther के वेपन चेक करता है कि आखिर उनके पास कितने वेपन्स है और वहां पर होते हैं सिर्फ दो वेपन्स। इसके रीजन में लियोनार्ड बताता है जब रात के समय Vampires ने उनके ऊपर हमला किया था तो उनके पास समय नहीं था Gunther के वेपन को मॉडिफाई करने का और इसी रीजन की वजह से वो लोग सिर्फ Gunther के दो ही वेपन को मॉडिफाई कर पाए हैं। उन दो में से एक वेपन Gunther को काफी घटिया लगता है क्योंकि उस वेपन के अंदर हाथ की जगह माउथ बनाया हुआ है। इसके रीजन में लियोनार्ड बताता है कि ये वेपन Vampires को बाइट करने के लिए हैं, जो कि Gunther को सुनने में कुछ अच्छा नहीं लगता। लेकिन दूसरा वेपन होती है एक सील्ड जो कि स्क्वीज भी हो जाती है और ये वेपन एकदम बढ़िया है Gunther के यूज करने के लिए। इस सील्ड के बारे में एरिन बताती है कि इस सील्ड का साइज Gunther चाहे तो इंक्रीज भी कर सकता है। यहाँ तक कि इस सील्ड की ड्यूरेबिलिटी भी काफी ज्यादा अच्छी है। इससे Gunther खुद को किसी आग वाले खतरे में भी बचा सकता है। Gunther एरिन से पूछता है क्या तुम बोन लॉन्चर जैसा वेपन नहीं बना सकते जिसको मैंने लास्ट टाइम यूज किया था। इसके जवाब में एरिन बताती है कि बोन लॉन्चर को हमें बनाने में कम से कम एक साल लग गया था क्योंकि हमारे पास प्रॉपर मटेरियल नहीं थे। तभी लियोनार्ड Gunther को बताता है कि शाम हो चुके हैं, अब vampires आने वाले हैं तो तैयार हो जाओ। थोड़ी देर बाद Gunther भी अपने सूट वूट पहनकर तैयार हो जाता है और एरिन Gunther को बताती है जो लियोनार्ड ने बात बोली थी कि उसको Corpse Knight होना चाहिए था, ऐसा पॉसिबल नहीं क्योंकि हमने सौ वॉरियर्स के ऊपर एक्सपेरिमेंट किया और उनमें से एक भी सक्सेसफुल नहीं हो पाया तुम्हारे सिवाय। फिर Gunther एरिन से पूछता है अगर तुम्हें पता था कि सौ humans के ऊपर एक्सपेरिमेंट कर लिया गया है ह्यूमन बैटरी बनाने का, लेकिन तब भी तुमने अपनी जान को खतरे में डालकर ये एक्सपेरिमेंट किया। इसके जवाब में एरिन बताती है क्योंकि ये एक ऐसी चीज थी जो कि वो करना चाहती थी। ये सुनने के बाद Gunther ज्यादा एरिन से नहीं पूछता और तैयार हो जाता है लड़ाई में कूदने के लिए। अब Gunther ब्रिज के बाहर आ जाता है और जैसे ही वह अपनी डिवाइस को हटाता है तो एरिन उससे कहती है Gunther तुम्हें किसी भी हालत में जिंदा रहना है। और वह एरिन की बात को समझकर अपना हेलमेट पहन के तैयार हो जाता है वैम्पायर से भिड़ने के लिए। जब Gunther ऐसे ही चलते हुए अपने सामने देखता है तो उसको किसी अजीब सी चीज की शैडो दिखती है और वो होता है एक अजीब से आड़े टेढ़े शरीर वाला वैम्पायर जो कि Gunther को ऑडियंस कहता है। उस वैम्पायर को देखने के बाद Gunther को लगता है कि इस वैम्पायर की स्पीड इतनी ज्यादा नहीं होगी। फिर Gunther अपनी पावर लगाकर उसकी तरफ छलांग मारता है जिससे Gunther उस पर अपनी स्वॉर्ड से स्टैब करता है। लेकिन हैरानी की बात ये थी कि Gunther का ये हमला खाली गया और वो वैम्पायर काफी तेजी से Gunther के पीछे आकर अपने हाथ से ब्लड निकाल के अपने ब्लड को कंट्रोल करता है, जिससे हमें ये पता चलता है कि वो वैम्पायर एक हाई रैंक वैम्पायर है। और जैसे ही वो वैम्पायर अपने ब्लड से एक सर्कस को खड़ा कर देता है तो Gunther समझ जाता है कि लियोनार्ड का आखिर सर्कस से क्या मतलब था। तभी एकदम से कोई उस सर्कस से बाहर निकलकर Gunther के ऊपर अटैक करता है, लेकिन Gunther अपनी शील्ड से उसके हमले से बच गया था और वो होता है पिग जैसे दिखने वाला एक वैम्पायर। फिर उस सर्कस में से और वैम्पायर बाहर आकर Gunther को चारों ओर से घेर लेते हैं। जब उनमें से कुछ पिग साथ मिलकर Gunther के ऊपर हमला करते हैं तो Gunther अपनी स्वॉर्ड से उन सभी को बीच से अलग कर देता है। तभी उस सर्कस में से और पिग बाहर निकलते हैं और Gunther उन सभी को मारकर सर्कस की तरफ बढ़ने लगता है। उस टेंट के अंदर Gunther को दो चमकती हुई आंखें दिखती है और उसके बाद Gunther के ऊपर कई सारी आग से हमला होता है। Gunther अपनी शील्ड से बच तो चुका था, लेकिन जब वे अपने सामने देखता है तो उस सर्कस से बाहर आता है उन सभी पिग्स का किंग, जिसके ऊपर एक छोटा पिग बैठा था। उसके बाद वो पिग और Gunther के ऊपर फायर छोड़ता है, जिससे Gunther अपनी शील्ड की वजह से बच तो जाता है, लेकिन जो उसकी शील्ड है वो मसल से बनी थी, इसलिए वो आग की वजह से पक गई। और इस चीज को नोटिस करके Gunther उस पिग की तरफ तेजी से बढ़ने लगता है और वो पिग भी अपनी पूरी ताकत लगाकर और आग छोड़ता है। फिर Gunther अपनी स्वॉर्ड को उस पिग के सर के ऊपर फेंकता है और वो स्वॉर्ड उस पिग के सर के दो टुकड़े कर देती है। फिर Gunther उस पिग की जायंट बॉडी पर कस के घूसा मार के उसको टेंट के अंदर फेंक देता है। Gunther की ये ताकत देखकर उसके आसपास के सभी पिग उससे डरने लगते हैं और Gunther उनको वार्न करता है अगर वो लोग जिंदा बचना चाहते हैं तो वो लोग उसके पीछे ना आए। फिर Gunther उन पिग्स को ठिकाने लगाने के बाद उस टेंट के अंदर चला जाता है, जहां Gunther को अपने सामने एक चीज दिखती है और उस चीज के ऊपर बैठा था वो वैम्पायर। वो वैम्पायर Gunther को अपनी ऑडियंस कहते हुए उसको thank you कहता है, क्योंकि Gunther एक ऐसा पहला बंदा है जो कि सेकंड एक्ट तक पहुंच पाया। पर Gunther उसकी बकवास सुने बिना उसके सर के ऊपर हमला करता है, लेकिन वो Gunther के फिर से हमले से बच जाता है। फिर वह अपने हाथ से ब्लड निकालकर अपनी पूरी बॉडी को कवर कर लेता है। फिर वह Gunther को अपना नाम बताती है जो कि है क्लाउन एवेलिन, और Gunther का उसके शो के अंदर स्वागत है। फिर Gunther और एवेलिन की फाइट शुरू हो जाती है। Gunther एवेलिन के ऊपर एक भी हमला नहीं कर पा रहा था। फिर एवेलिन अपने मुंह के अंदर से दो स्वॉर्ड निकाल के Gunther के ऊपर लगातार हमला करना शुरू कर देती है और Gunther की स्वॉर्ड एवेलिन के स्वॉर्ड के सामने इतनी मजबूत नहीं होती। एवेलिन के हमलों से बचते हुए Gunther सर्कस के बाहर आ जाता है और एवेलिन भी बाहर आकर उस पर हमला करना फिर शुरू कर देती है। Gunther और एवेलिन की इस फाइट को दूर से राइनो, एवेलिन और लियोनार्ड देख रहे हैं। लियोनार्ड बताता है कि Gunther इस समय स्ट्रगल कर रहा है, वह एवेलिन के सभी हमलों से बचते हुए ब्रिज तक आ चुका है। उसके बाद Gunther एवेलिन के हमलों से बचते हुए पुल के एकदम किनारे में आ जाता है, जहां पर उसकी रीलिंग है। एरिन बताती है कि Gunther ने अभी अभी एवेलिन का एक और हमले को डॉज किया है। राइनो लियोनार्ड से पूछता है कि आखिर कोई ऐसा तरीका नहीं है जिससे हम Gunther की मदद कर सकें। लियोनार्ड बताता है कि लॉन्ग रेंज के वेपन सारे टूट चुके हैं, तो मेरे हिसाब से कोई भी ऐसा तरीका नहीं है। एरिन बताती है अगर Gunther पानी के अंदर गिरा तो वो तैरकर ऊपर नहीं आ सकता, क्योंकि Gunther की बॉडी हैवी है और उसमें कई सारा फैट है। तभी हम देखते हैं एवेलिन Gunther के राइट हैंड को काटकर उसको ब्रिज के नीचे गिरा देती है और Gunther बस पानी के अंदर गिरने ही वाला था, लेकिन सही समय पे अपनी स्वॉर्ड का इस्तेमाल करके Gunther खुद को नीचे गिरने से बचा लेता है। और Gunther को भी ये बात पता है कि अगर वो पानी के अंदर गिरा तो वह तैरकर वापस ऊपर नहीं आ सकता। और जब Gunther की नजर उसके लेफ्ट हैंड के ब्रेसलेट पे जाती है तो उसके पास काफी कम समय बचा होता है। उसके बाद Gunther वापस पुल के ऊपर आ जाता है, जहाँ पर एवेलिन उसको मारने के लिए उसका इंतजार कर रही थी। Gunther उससे कहता है तुम बाकी हाई रैंक वैम्पायर के कंपैरिजन में काफी ज्यादा ताकतवर हो। Gunther हमारी आवाज सुन रहे हो? वापस पुल के अंदर आओ, हमारा कोई चांस नहीं इससे जीतने का। उनकी आवाज सुनकर Gunther पीछे हटके पुल के अंदर आ जाता है और अपना हेलमेट उतारकर उन सभी को बताता है कि उस हाई रैंक वैम्पायर के सामने खड़ा होकर लड़ने का कोई सवाल ही नहीं उठता। और फिर एरिन Gunther से कहती है कि सनराइज होने तक उसको उस वैम्पायर को रोक के रखना है। अभी के लिए वे अपनी पावर को चार्ज करें। सूरज को निकलने में अभी पाँच घंटे बचे हैं और Gunther अपनी फुल मैक्सिमम पावर के साथ सिर्फ दो ही घंटे तक उस वैम्पायर के सामने टिक सकता है। Gunther एरिन से पूछता है आखिर कितना टाइम लगेगा उसकी पावर को फुल चार्ज होने में। एरिन बताती है दो घंटे, यानी कि उसकी मैक्स पावर को चार्ज होने में कम से कम बीस मिनट का समय लगेगा। इसके अलावा एक और चीज है, Gunther को अपनी पावर चार्ज होते वक्त अपनी बॉडी को स्ट्रेट फॉर्म में रखना है। अगर वह ऐसा सोच रहा हो कि वह वैम्पायर से लड़ते हुए अपनी बॉडी को फुल चार्ज करेगा तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। राइनो Gunther के राइट हैंड को जोड़ने में लगा हुआ था, तभी Gunther अपने सामने देखता है कि जिस कमरे के अंदर Gunther को फिर से लड़ाई करने के लिए तैयार किया जा रहा है, लियोनार्ड उस कमरे का गेट लगा लेता है और वह अपने कॉमरेड्स के साथ तैयार हो जाता है एवेलिन को 20 मिनट तक रोकने के लिए, इससे पहले कि एवेलिन उनके ब्रिज पर फिर से हमला शुरू ना करें। Gunther राइनो को बताता है कि ये बेवकूफ़ बस्टर्ड उस हाई रैंक वैम्पायर के सामने नहीं टिक पाएगा, इससे कहो कि ये वापस आए। जानता हूँ Gunther, लेकिन ये बात वो लोग भी जानते हैं, जब तक वे अपनी जान को जोखिम में नहीं डालेंगे वे इस सिटी के लोगों की रक्षा नहीं कर पाएंगे। हमारी जीत की इकलौती बस तुम ही उम्मीद हो और हम बस तुम्हारे लिए रास्ता बना रहे हैं तुम्हारी जीत के लिए। तभी उन सोल्जर्स के सामने का गेट टूटता है और उन सोल्जर्स की चिल्लाने की आवाज़ उस बंद कमरे के अंदर राइनो और एरिन को आती है और एवेलिन अपनी ब्लड का इस्तेमाल करके उस दरवाजे के नीचे से आती है और एक एक करके वहाँ के सभी सोल्जर्स को मार देती है और वहाँ पर बस एक ही बंदा बचा था और वो था लियोनार्ड। इससे पहले एवेलिन लियोनार्ड को भी मार पाती, तभी वहाँ पे Gunther आकर एवेलिन के ऊपर टूट पड़ता है। ये देखकर लियोनार्ड भी हैरान हो जाता है, आखिर Gunther यहाँ पर क्यों आया बिना अपनी मैक्स पावर को चार्ज करे। एरिन बताती है कि इस समय Gunther ने अपने माउथ वेपन के साथ उस वैम्पायर के हाथ को पकड़ लिया है, लेकिन इन सब में Gunther के पास सिर्फ पाँच मिनट का ही समय है। पता नहीं Gunther आखिर क्या करने की सोच रहा है। तभी हम देखते हैं Gunther एवेलिन को ढकेलते हुए वहां के हेडक्वार्टर से दूर ले जाता है और उन दोनों की ही जमीन के नीचे होता है समंदर और वे दोनों समुद्र के अंदर गिर जाते हैं। Gunther पानी में एवेलिन के दिल के ऊपर पंच मारता है और तेजी से उसको भींचने लगता है, जिससे एवेलिन को भी काफी दर्द हो रहा था और वे Gunther को पूरी तरीके से जकड़ के उसके हाथ को अलग कर देती है। एवेलिन और Gunther दोनों ही एक दूसरे से लड़के पानी के एकदम नीचे आ जाते हैं और एवेलिन Gunther को वहीं छोड़कर वहां से भागने लगती है, लेकिन Gunther एवेलिन के पैर को पकड़ के उसके दिल को बाइट करने के बाद उसके दिल को एक्सपोज कर देता है। उसके बाद वह अपना आखिरी हमला करता है और वो होता है एवलिन के दिल को चबाना। अब यहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हम Gunther की पास्ट स्टोरी को देखते हैं, जहाँ पे एक लेडी Gunther को बताती है, Gunther क्या तुम्हें पता है जब तुम छोटे थे तो तुम्हें एक कूड़े की तरह फेंक दिया गया था और तुम एक ऐसी जगह पे पड़े हुए थे जहाँ पर कोई कीड़ा भी ना हो। उस जगह में तुमने मुझे पुकारा और मैं तुम्हें लेने के लिए आई। तुम्हारी वो आखिरी रोने की आवाज मुझे ऐसे सुनने में आ रही थी जैसे कि तुम मदद चाहते हो। मैंने तुम्हारी मदद करी और तुम्हारे उस अकेलेपन को दूर किया जहाँ पर कोई भी आना नहीं चाहता होगा। तुम्हें पता है जिस जगह पर तुम ऐसे ही पड़े हुए थे तुम्हारी जिंदगी तुमसे क्या कहना चाहती थी? मॉम, बताइए मुझे, क्या कहना चाहती थी मेरी ज़िंदगी मुझसे? यही कि तुम्हारी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है रिवेंज। इस दुनिया में कोई भी नहीं चाहता था कि तुम पैदा हो और यहाँ पर रहो। मैंने अपनी ताकत से इतने समय तक तुम्हें जिंदा बचा के रखा, तो तुम्हें उनसे रिवेंज लेना ही होगा, इस दुनिया से और अपने पेरेंट्स से। यही यही है तुम्हारा अल्टीमेट रिवेंज। तुम समझे Gunther? यस मॉम, मैं समझा। तो अब तैयार हो जाओ Gunther अगले स्टेज के लिए। अब इस बार तुम्हें अपनी विल पावर को प्रूव करना है। अब अपने इन मेमोरीज को याद कर कर Gunther की आंखें खुलती है और जब Gunther अपने सामने देखता है तो उसको लेने के लिए वहां पर एरिन और राइनो आ चुके हैं और उन लोगों को Gunther का सर मिलता है। एरिन Gunther के सर को उठा लेती है। तभी दूर से आते हुए लियोनार्ड कहता है, अभी लड़ाई खत्म नहीं हुई है, इसको जल्दी से यहाँ पर लाओ। चलो Gunther. अ, अ, एरिन, जरा तुम मुझे बताओ कि आखिर Gunther क्या कहने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि कब से आंख मारा जा रहा है, पता नहीं ये मुझसे क्या कहना चाहता है। Gunther, आंख मारना बंद करो, जब तक तुम्हारी मेन बॉडी नहीं मिल जाती तब तक तुम बात नहीं कर सकते। उसके बाद Gunther को उसकी मेन बॉडी में फिट कर दिया जाता है और वो कहता है, बड़ी परेशानी का सामना उठाना पड़ा, लेकिन आखिरकार मैंने उस वैम्पायर को भी मार दिया है। नहीं, तुम गलत हो, वो अभी भी जिंदा है। क्या बकवास है, मुझे अच्छे से याद है मैंने अपने मुंह से उसके दिल को बाइट करा था। हो सकता है तुम ठीक कह रहे हो, लेकिन हमें समुद्र के किनारे उसके फुटप्रिंट्स मिले हैं। हमें उन फुटप्रिंट्स के अंदर खून भी मिला है, जिससे ये बात साबित होती है कि वो एक हाई रैंक वैम्पायर के फुटप्रिंट्स हैं। इसके अलावा उन फुटप्रिंट्स का पीछा करके हमें एक गार्बेज भी मिला और हो सकता है वो गार्बेज vampires का हाइड आउट हो। क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैंने कहा ना मुझे अच्छे से याद है, मैंने उस वैम्पायर के दिल पर बाइट करा था और अगर मैंने उस वैम्पायर के दिल में बाइट करा है तो वो तो मर जाना चाहिए ना। हो सकता है तुम सच हो, लेकिन हमारी एक बात मानकर तुम्हें वहां पर जाके चेक करना चाहिए। उसके बाद वे सभी लोग आ जाते हैं उस गार्बेज में जो कि सुनसान वहां पे पड़ा हुआ होता है। उसके बाद Gunther उस गार्बेज की तरफ बढ़ने लगता है। उसके बाद उसे वहां पे दिखते हैं फुटप्रिंट्स, किसी एक के नहीं कई सारे लोगों के। ये करने के बाद वे नोटिस करता है उस गार्बेज की विंडो को अच्छे से लकड़ी से ढक दिया गया है जिससे धूप अंदर ना आ सके। फिर Gunther उस गार्बेज का गेट खोलकर उसके अंदर जाने लगता है। जैसे ही वह उसके अंदर जाता है तो तभी ही वहां का गेट अपने आप ही बंद हो जाता है। तभी दो चमकती हुई आंखें इस अंधेरे में Gunther के ऊपर हमला करने लगती है और Gunther भी खुद को डिफेंस करने के लिए उस पर हमला करता है। वहां पर एक नहीं कई सारे vampires थे। Gunther उनमें से एक वैम्पायर को उस गारेज के बाहर फेंक देता है और उनमें से एक को पकड़ के Gunther पहचान जाता है ये तो वही पिग vampires थे जिनसे उसकी कल रात को लड़ाई हुई थी। उसके बाद वो vampires Gunther से कहते हैं, तुम तो वही बंदे हो जिसने हमारे किंग को मारा। Gunther उनसे पूछता है, आखिर तुम हो क्या चीज? देखने से मुझे तुम लोग काफी ज्यादा कमजोर वैम्पायर लगते हो। उनमें से एक बताता है कि हम लोगों को लड़ने में और चलने में काफी ज्यादा दिक्कत होती है क्योंकि हमारी बॉडी टूटी हुई है। इसके अलावा हम एक फेलर है जो कि प्रोडक्ट नहीं बन पाए। Gunther कहता है, क्या मजाक कर रहे हो तुम लोग मुझसे? तुम ये कह रहे हो कि तुम लोग vampires नहीं हो? अगर तुम लोग vampires नहीं हो तो तुम लोगों ने इतने बेरहम तरीके से इंसानों को क्यों मारा? इसके पीछे का रीजन वो लोग बताते हैं क्योंकि उन्होंने vampires के साथ इंसानियत को मिटाने का वादा किया है।
और अब वह Gunther को अपने साथ अपने किंग के पास ले जाना चाहता है और Gunther भी उसके साथ उसके पीछे पीछे चलने लगता है और वह ऐसे ही आगे चलते हुए वो Gunther को दिखाता है अपने नए किंग को, जो कि और कोई नहीं एवलिन है। Gunther एवलिन को देखने के बाद उससे कहता है, मुझे अच्छे तरीके से याद है कि मैंने तुम्हारे दिल पर बाइट करी थी और इसके बाद तो तुम्हें मर जाना चाहिए था, आखिर तुम जिंदा कैसे हो? इसके जवाब में एवलिन बताती है कि तुम एक ऐसे पहले ऑडियंस हो जिसने मेरे दिल को लगभग ख़त्म कर दिया था, पर तुमने सिर्फ मेरे दिल को आधा ही बाइट करा है, इससे जो मेरी पावर्स थी वो कमज़ोर हो चुकी है। उसके बाद एवलिन अपने हाथ को काट कर उसमें से ब्लड निकाल के Gunther को दिखाती है कि अब वह अपने ब्लड को कंट्रोल नहीं कर सकती। Gunther कहता है, तुमने इतनी मेहनत करके मुझे समझाया, लेकिन बिना अपनी ब्लड कंट्रोलिंग पावर से तुम सिर्फ एक जलती हुई लकड़ी हो जो कि सूरज के सामने जल जाएगी। तो अब देखते हैं कि तुम मेरे इन हमलों से बच पाती हो कि नहीं। तो इसी के साथ इस वीडियो का एंड होता है और इस वीडियो का लाइक एम है 600 लाइक्स। अगर आपने इस वीडियो के अंदर 600 लाइक कंप्लीट कर दिए तो हम इसके पार्ट टू को थोड़ी लॉन्ग वीडियो के साथ कवर करेंगे। और मैंने इस बार लाइक एम थोड़ा छोटा रखा है क्योंकि मुझे पता है कि जो मैंने पहले 800 लाइक का एम दिया था वो कंप्लीट नहीं हुआ था, तो इस हिसाब से आप ये वाला एम कंप्लीट कर दो शायद। तो अभी मैं चलता हूँ, अब मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में। अभी के लिए सायोनारा।